नमस्कार दोस्तों, स्वागत है झारखंड की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर।
झारखंड में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए आवेदन फॉर्म भरना हुआ शुरू। झारखंड में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए आवेदकों से आवेदन फॉर्म लेना शुरू कर दिया गया है। खबर है कि झारखंड के सभी जिलों के पंचायत भवन में शिविर लगाकर इसके लिए आवेदन जमा लिया जा रहा है। बता दें कि इस योजना के अंतर्गत जो भी लाभुक इसका फायदा उठाना चाहते हैं, वे 10 अगस्त तक अपना आवेदन समर्पित कर सकते हैं। बता दें कि चयनित लाभुकों को हर साल बारह हजार रुपये की सहयोग राशि प्रदान की जाएगी। सरकार ने भी इस महत्वाकांक्षी योजना से अधिक से अधिक लोगों को फायदा लेने को कहा है। बता दें कि आवेदकों को अपने ration card, Aadhaar card, bank passbook, voter card की छायाप्रति और दो पासपोर्ट साइज फोटो लाना होगा। 10 से 15 अगस्त तक इन आवेदनों की जांच होगी। संभावना जताई जा रही है कि 16 अगस्त को मुख्यमंत्री hemant soren और महिला बाल विकास मंत्री बेबी देवी द्वारा यह राशि डायरेक्ट लाभुकों के अकाउंट में भेजकर योजना की शुरुआत की जा सकती है। झारखंड में तेज बारिश से अस्त व्यस्त हुआ जनजीवन। झारखंड के कई जिलों में शुक्रवार से तेज बारिश होने लगी है। बता दें कि इसके साथ ही लंबे समय से अच्छी बारिश का इंतजार कर रहे झारखंड के किसानों को इस बारिश के मौसम को लेकर काफी राहत मिली है। बता दें कि झारखंड में लगातार हो रही बारिश के कारण कई जिलों में खेत और तालाब लबालब भर गए हैं। किसान धान की रोपाई के लिए अब आराम से खेत की तैयारी कर सकते हैं। बता दें कि मौसम विभाग ने इसे लेकर पहले ही ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। झारखंड मौसम विभाग ने एक साथ तीनों अलर्ट जारी कर दिया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी आईएमडी के रांची स्थित मौसम केंद्र ने रेड अलर्ट के साथ साथ ऑरेंज और येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। साथ ही सतर्कता बरतने की सलाह भी लोगों को दी गई है। झारखंड में 50 लाख महिलाओं को मिलेगा झारखंड मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना। झारखंड सरकार की ओर से लॉन्च की गई मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत कुल 50 लाख महिलाओं को प्रति माह एक एक हजार रुपये दिए जाएंगे। लाभार्थियों की पहचान के लिए झारखंड के सभी जिलों में कैंप लगाए जा रहे हैं। बता दें कि झारखंड सरकार की ओर से मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के तहत एक पोर्टल भी तैयार किया गया है, जिस पर 3 अगस्त से आवेदन, जी हां, आवेदनों को अपलोड किया जा रहा है। पहले दिन 4 बजे शाम तक इसके लिए कुल दो हज़ार पाँच सौ बयासी आवेदन प्राप्त हुए हैं। यह जानकारी झारखंड के महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के सचिव मनोज कुमार ने शनिवार को दी। खबर है कि मनोज कुमार ने कहा है कि यह सरकार की फ्लैगशिप स्कीम है। इसमें लक्ष्य के अनुरूप महिलाओं को लाभान्वित, जी हां, लाभान्वित करने के लिए मिशन मोड में अभियान शुरू किया गया है।
भारतीय वायुसेना में दसवीं बारहवीं पास के लिए नौकरी का सुनहरा मौका। सरकारी नौकरी की तलाश रहे, जी हाँ, तलाश कर रहे युवाओं के लिए बेहद बड़ी खुशखबरी है। भारतीय वायुसेना यानी आईएएफ ने ग्रुप सी पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। योग्य अभ्यर्थी ग्रुप सी पदों पर भर्ती के लिए तीन अगस्त से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन की अंतिम तिथि तीन सितंबर है। नोटिफिकेशन के अनुसार इस प्रक्रिया के माध्यम से भारतीय वायुसेना में ग्रुप सी सिविलियन के कुल एक सौ बयासी खाली पदों पर भर्ती की जाएगी, जिसमें लोअर डिवीजन क्लर्क के एक सौ सत्तावन पद, हिंदी टाइपिस्ट के 18 पद और सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर के सात पद शामिल हैं। इन पदों पर चयनित अभ्यर्थियों को लेवल टू के तहत सैलरी मिलेगी। भारतीय वायुसेना में एलडीसी और हिंदी टाइपिस्ट पदों के लिए अभ्यर्थी मान्यता प्राप्त बोर्ड से कक्षा बारहवीं पास होना चाहिए। जल्द शुरू होने जा रही बीएसएनएल की 5G service, सरकार ने टेस्टिंग के बाद दी हरी झंडी। प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों जियो, एयरटेल और वोडाफोन आइडिया के रिचार्ज प्लान की कीमतों में वृद्धि करने के बाद लोगों ने बीएसएनएल पर अपना भरोसा जताया है। बता दें कि इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है। अब बीएसएनएल भी 5G का रुख अख्तियार कर लिया है, यानी जो लोग बीएसएनएल 5G का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे उनके लिए ये बड़ी खुशखबरी है। बता दें कि केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने स्वयं इसकी टेस्टिंग की है। इसके लिए Scindia centre for development of telematics पहुंचे और 5G technology का इस्तेमाल कर वीडियो कॉल की। केंद्रीय मंत्री ने खुद 5G network की क्षमता का परीक्षण किया है। बता दें कि केंद्रीय मंत्री ने केंद्रीय मंत्री की इस 5G testing के बाद काफ़ी हद तक ये साफ हो गया है कि जल्द ही लोगों के सामने बीएसएनएल 5G network आने वाला है। ऐसे में निजी टेलीकॉम कंपनियों के लिए यह चिंता का विषय बन सकता है। अगर जीते तो हर घर को देंगे एक एक लाख, झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने किया बड़ा ऐलान। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के अंतिम दिन शुक्रवार को विपक्ष पर तीखा हमला किया। बीजेपी विधायकों के हंगामे के बीच मुख्यमंत्री ने अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाई और केंद्र सरकार की नीतियों की आलोचना भी की। बता दें कि झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने बड़ी घोषणा भी की। उन्होंने कहा कि यदि इंडिया गठबंधन की सरकार बनी तो हर घर को एक एक लाख रुपए दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने विपक्ष पर आरोप लगाते हुए कहा है कि उनकी सरकार ने डेढ़ लाख नौकरियां प्रदान की, लेकिन इसके बाद में उन्हें जेल भेज दिया गया। उन्होंने आश्वासन दिया कि अगर उनकी सरकार को पाँच महीने और मिलते तो पाँच लाख नौकरियां प्रदान की जाती।
एसएससी ने 312 पदों पर निकाली भर्ती। कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी ने जूनियर हिंदी ट्रांसलेट पदों के लिए 312 पदों की जी हाँ रिक्तियों की घोषणा की है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार एसएससी की आधिकारिक वेबसाइट ssc.gov.in पर जाकर 25 अगस्त 2024 तक ऑनलाइन आवेदन समर्पित कर सकते हैं। बता दें कि ऑनलाइन आवेदन जमा करने की प्रारंभिक तिथि 2 अगस्त 2024 है और ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि 25 अगस्त 2024 रात 11 बजे तक है। ऑनलाइन शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि 26 अगस्त 2024 रात 11 बजे तक है। वहीं आवेदन सुधार की अंतिम तिथि 4 सितंबर से 5 सितंबर 2024 तक है। कंप्यूटर आधारित परीक्षा पेपर वन अक्टूबर नवंबर 2024 से होगी। एसएससी की आधिकारिक अधिसूचना के अनुसार उम्मीदवारों की आयु सीमा 1 अगस्त 2024 तक 18 से 30 वर्ष के बीच होनी चाहिए। अर्थात उम्मीदवार का जन्म 2 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे से पूर्व और 1 अगस्त 2006 के बाद नहीं हुआ होना चाहिए। ऊपरी आयु सीमा में निर्धारित छूट भी दी गई है।